अगर जमो कश्मीर की बात की जाए सेहत स्कीम लाए गए जिसमें जितनी फैमिली जमो कश्मीर की है एक एक इंडिविजुल को पांच लाग की इंशॉरंस मिली है आयुश्मान कार्ड की वज़ा से बहुत सारे लोगों को हेल्थ केर फसिलिटीज जो है वो मिलना शुरू हो प्राइवेट हस्पिताल में बिजाकर अब वो इलाज कर भा सकते हैं उसके इलावा यहां पर एम्स जमो में बनने जा रहा है यह सारी वो चीज़ें हैं जो डिरेक्ली लोगों जमो कश्मीर के लोगों के साथ जुड़ी हुई है और इस सब का क्रेट जो है वो जमो कश्मी क्या आमादमी पार्टी पंजाब और दिली बेच कर जमो कश्मीर में सियासत की शुरुआत करना चाहती है आमादमी पार्टी के अगर बात की जाए पिछले दिनों आपने देखा कि नया दफ्तर लेने के बाद से पध्यात्रा की और थोड़ा आक्टिव जो है वो सियासत में आमादमी पार्टी नजर आई लेकिन जब बात आती है कि डिली में क्या हो रहा है पंजाब में क्या हो रहा है कहां पर किन स्कीम्स का इस्तमाल किया जा रहा है इस पर समझना चाहेंगे कि यह जमू कश्मीर के लिए relevant आखिर कैसे है मेरे साथ आमादमी पार्टी के तीन लीडर हैं इसे बात करेंगे एड़ोकेट संजीर सरी मेरे साथ है मुझे बताएं कि पंजाब में अगर कोई क्लिनिक्स आमादमी पार्टी खोलती है जम्मु कुश्मीर के लोगों के लिए ये रेलिमेंट कैसे है सबसे पहले तुम्हें आपके दर्शिकों को 75 में सुफतंतरता दिवस की हार्दिक शुबकामनाई देता हूँ रही बात आपके क्वेश्चन की जहां जहां हमारी सरकार है खासकर दो जगाई यह है फिलाल तो दिल्ली और पंजाब में आने वाले जगा वक्त भी बताएगा कि कितनी जगा और बढ़ती है एक पार्टी की कथनी और करनी में फरक पड़ता चलता है जिस वक्त हमारी पंजाब में सरकार बनी थी तब काफी लोगों को शंका थी कि जो फिसिलिटीज हमने दिली में दी है और जो वाइदे गारंटीज दी हुई हैं हमने पंजाब में क्या वो हम पूरी कर सकेंगे या नहीं और तकरीबन तमाम पुलिटिकल पार्टीज जो हमारे अगेंस थी खासकर पंजाब की बात करें चाहे वो कांग्रिस थी चाहे वो अकाली दल बाजपा की कंबिनेशन की रहे हैं या बाकी छोटी पार्टीज जब बड़ी पार्टीज भी जो थी सारे एक शंका व्यक्त करते थे के वाक्यए में ऐसे वादे पूरे हो सकते हैं या नहीं आदमी पार्टी ने आज 75.77 दिवस के लिए गोशिद किया था कि 75 आम आदमी क्लीनिक खोले जाएंगे और आज पंजाब की सरकार ने 75 आम आदमी क्लीनिक खोल दी हैं इस से आपको एक चीज तो बिलकुल कलियर हो जाती है कि आम आदमी पार्टी जिस बात की गारइंटी दे पूरा करती है कि आम अदमी पार्टी चुनकर आती है तो यहां पर भी आप मुहला क्लीनिक्स खोलेंगे। बिलकुल सही आपने कहा और यह पब्लिक के बीच में एक दारना बनाने का भी है कि आम आदमी पार्टी जो कहती है वो करती है आपकी जानकारी के लिए बता दूँ आज तो मैं पूरे बारत वर्ष के लोगों को बहुत ज़्यादा मुबारक बात देना चाहता हूँ कि हमारे आधरनिये प्रदान मंतरी श्री नरेंदर दामोदार मोधी जी ने आज से तीन-चार साल पहले एक सर्याम बाशन दिया था और कहा था कि 75 में सर्तंतरता दिवस पे पूरे हिंदुस्तान में एक भी बेगर नहीं होगा हर एक को पक्का गर दिया जाएगा पक्का गर ही नहीं दिया जाएगा पानी का कनेक्शन भी दिया जाएगा बिजली का कनेक्शन भी दिया जाएगा गैस का कनेक्शन भी दिया जाएगा और पक्की छट दी जाएगी और एक भी आदमी जहां एक भी परिवार हिंदुस्तान में 15 अगस्त 2022 जानि कि आज के दिन बिना गरके नहीं होगा मैं ये आपको डिफरेंशियेट करके बता रहा हूँ कि आज से 3-4 साल पहले की डेड़ दी हुई है आज डेडलाइन खत्म हो गई मैं उन सभी से मैं तो मावी नहीं मांग सकता कहता हूँ कि बारती जन्ता पार्टी की तरफ से एक एपालोजी तो निकलने चाहिए मावी तो मांग सकती है कि उन्होंने जो वादा किया था वो पूरा नहीं कर सके और बाकी चीजों की तरह ही ये भी एक जुमला निकला भारती जन्ता पार्टी की नहीं बात किया है मिर्टा एडवोकेट अर्विन बंदराल भी है आप मुझे बताएं कि भारती जन्ता पार्टी किसी और स्टेट में क्या कर रही है क्या जब मुकश्मीर के लोगों को उस बात से फरक पड़ता है अगर उस बात से फरक नहीं पड़ता तो इस बात से फरक क्यूं पड़ेगा कि आम आदमी पार्टी डेली है पंजाब में क्या कर रही है देखिए जब तो अगर हम आम आदमी पार्टी अगर दिली मौडल आगे करती है तो इससे किसी को कोई दिकत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से दिली में बड़ी जादा अच्छी तरक्की हुई है जैसे ही आप स्कूल के एजुकेशन लेवल देख लीजिए कितना बड़ा है और बिजली मे कंसेशन भी मिली है और महला क्लिनिक्स वगेरा का कंसेप्ट जो है वो डेली से आया है तो उसी चीज़ को आगे हम रखके अपने जमू की भी डिवेल्मेंट की बात रख रहे हैं किया पॉसिबल है जैसी जमू कश्मीर की टेरेन है कि आपको डिली में पहारी भाड़ी ऑलाके तो मिलेंगे नहीं आपको डिली में रजोरी पुंच बोड़ा किश्टवार इस जैसे दूर दराज ळाज़ाज भाड़ेंगे नहीं तो क्या पॉसिबल है कि मोहला कलिनिक्स education system में जो reform किया बात कर रहे हैं वो जमू कश्मीर की इस terrain को ध्यान में रखते हुए यहां की unique problems को ध्यान में रखते हुए क्या यहां पर वो सारा कुछ करना मुम्किन है एक तो यह चीज है कि यहां थोड़ा सा easy है मेरे हिसाब से दिल्ली में भीड भार जादा है जगा कम है अगर यहां पर पहाड़ी लाका है तो हमारे पास जगा एविलेबल है और यहां की जुरूरत जादा है मेरे हिसाब से जो पहाड़ी दूर दूर राज के इलाके हैं वहां से लेकर जम्मू हास्पीटल तक पहुचने में एक वक्त निकल जाता है यह आज की जुरूरत है कि वहां पर क्लोजिस्ट कोई प्लेस होना चाहिए जहां पर आपको मेडिकल फैसिल्टी अमर्जेंसी के टाइम पर मिल सके और यहां पर जगा भी अबिलेबल है कोई हास्पीटल बनाए गए हैं इंस्ट्रास्ट्रक्चर मौझूद है कैसे अगर जाने को तयार नहीं होंगे देखिए जो स्टाफ है वो तो इनको लेना ही पड़ेगा ठीक है और ऐसा नहीं है कि जम्मू कशिबीर में टैलेंट नहीं है या उस तरीके की पढ़ाई नहीं है नहीं ऐसा नहीं है वो लोग हैं बस दिक्कत आ जाती है कि उस हिसाब से उनको जॉब दी नहीं जाती है ठीक है टेकनिकल जो एड्यूकेशन्स हैं यहां पर भी बहुत जादा अच्छे हैं और लोग इंटेलिएंट भी हैं तो मुझे नहीं लगता यह दि यालिटी से जो है वो कट आफ करके वादे कर रहे हैं अगर आप यह कहते हैं कि रजोरी पूंचिन इलाकों में भी महले क्लिनिक्स खोले जाएंगे और वहां पर भी डॉक्टर जाके सर्फ करेंगे क्योंकि फिलहाल तो देखने को यहीं मिलता है कि अगर कैंसल किया जाता ह अपने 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 इलाकों में वापिस जाएं तो उसको लेकर भी जो यह शोर और हंगामा जो मकश्मीर में होता है कि आप इन्हें वापिस कैसे बेज रहे हैं कोई क्यों दरहाल जाएगा कोई क्यों मेंडर जाएगा आपने बहुत अच्छा कोश्चन पोचा है यही मैं आपको अभी इंटरप्ट कर रहा था कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आम आदमी पार्टी की नियत साफ है और सबसे पहले तो हम करप्शन खतम करेंगे क्योंकि करप्शन खतम करना बारत वर्ष से करप्शन खतम करना आम आदमी पार्टी की जिद है यह सारी चीजे हमारी हकूमत में तो होने ही रही है और यह सरकार की नालाइकी बता रहे हैं कि अगर अड़ेस्टमेंट्स कर रहे हैं कही ना कही करप्शन इन्वाल है अगर आपकी नियत साफ है आप करप्ट नहीं है क्या आपका सरकारी मुलाजम आपका कहना ना माने आप दिल्ली की बात करते हैं दिल्ली में ही वही ले लीजिए हमारी सरकार ने एक भी टीचर को निकाला नहीं है एक भी आप कहते हैं संसाइं आप बेकल ठीक है रहे हैं कि CSC सारी PSC सुगर लगी हुई है लेकिन कहीं पे स्टाफ नहीं है कहीं पे फरनीचर नहीं है कहीं पे एक्विपमेंट्स नहीं है कहीं पे मेडिसन्स नहीं है एक कहां जा रहा है सारा करेप्शन में जा रहा है आज के पटिकुलर मैं आपको बता रहा हूँ 75 जो महला क्लीनिक पंजाब में खुले हैं आप हिसाब लगा लीजिए एक महला क्लीनिक में चार या पांच लोगों को रोजगार मिला दूसरा वहां की आपोजिशन पार्टीज भी कह रहे थे कि जगा तो सरकार की आगे ही पड़ी थी लेकिन उसके आगे जाड़ियां निकलाए थी उसको चार डबे से रंग दिया तो महला क्लीनिक आपकी जानकारी के लिए आपको मैंने पंजाब के एक महला क्लीनिक की वीडि महला क्लीनिक बनाए गए हैं वो जहां ना सिर्फ मुफ्त में दवाईयां मिलेंगी बलकि कई किसम के टेस्ट बेलकुल हुरी होंगे इसे एक मेन कंसेप्ट आप तो दात देनी चाहिए आम आदमी पार्टी की जिसने महला क्लीनिक कंसेप्ट लाया इवन फारन कंट्रीज ह हमें हमसे हो सीखने के लिए आ रहे हैं दिली में कि किया कंसेप्ट आप एक छोटी सी बात समझने वाली बात है महला क्लीनिक्स खुलने से सबसे बड़ा फरक है पड़ता है जो आपके बड़े हासपिटल्स हैं सुपर स्पेशलिटी हास्पिटल्स हैं तो का लोड़ भी कम पंजाब के मुखे मंतरी सरदार बगवान सिंग मान ने खुद अपने आज के बाशन में भी का है तकरीब नबे परसंट तो लोग वहीं से सैटिस्वाइड होके जिनको चोटी मोटी बिमारी है वहीं से सैटिस्वाइड होके ठीक होके अपने गर में बैठ जाते हैं और एक बकाएदा सिस्टेम से उनका पूरा रिकारड रखा जाता है ताकि अगली बार जब वो जाएं तो वो पुरहना रिकारा एक गिलिक पर निकला है रिजेस्ट्रिशन हरा नमबर आपने बताना हो सारा क्लिक निकला है उससे बड़े हास्पटल्स पर भी लोड कम होताै अभी आदमी पार्टी ने जो जो वादे किये थे, जो जो गारंटीस दी थी पंजाब में, जैसे मुफ्ट बिजली की, आप देखते हैं, पहली जुलाई से मुफ्ट बिजली की हो गई है, और कही जगा एक महीने का भी लाया, कही जगा दो महीने का भी लाता है, फिट्टी वन लै का जो बकाया था दो सो करोड का दो सो करोड उनके खातों में डाल दिया गया है पेंशन गर गर जाके मिलना शुरू हो गई है अभी पांच महीने का वक्त तो लगेगा अभी हमने 75 महला क्लीनिका ही नहीं वादा किया था यह तो छोटे स्पैन में आइसना आइसना काम चल रह है अभी ने वहां पे बाकी हेल्थ किna के सारी काम चल रहा है princip को सुदाने का काम चल रहा है बिज्वनेस को बढ़ने के लिए काम चल रहा आपको बताने का यही है के जहां जहां खासकर दो ही जगह है इस वक्त आमादमी पार्टी की सरकार है वह वहां वहां जो जो से वादे किये थे वो पूरे हुआ है और ऐसे ही आपको बताना चाहता हूँ आप में जो स्टार्टिंग में कोचन पूचा था कि जम्मू किश्मीर में क्या इंपक्ट होगा आज कल का यूथ बहुत समझधार है पड़ा लिखा है फेस्बुक का जमाना है इंटरनेट का जमा और अगले को पता चलता है कि आज दिन तक इस पार्टी ने जितने भी वादे किये एक पे भी बैक ट्रैक नहीं हुआ इस पर बात करेंगे मिरे साथ एड़ोकेट राकिश अबरोल भी है आप से समझना चाहूंगी कि अगर जम्मू कश्मीर की बात की जाए सेहत स्कीम लाए गए जिसमें जितनी फैमिली जम्मू की है एक एक इंडिविजुल को पांच लाग की इंशॉरंस मिली है आयुशमान प्रेड जो है वो जम्मू कश्मीर की सरकार चाहा है वो लेफिनेंट गवरनर की सरकार हो भी लेती है और भारते जनता पार्टी भी लेती है तो लोगों को उससे ज़्यादा फरक पड़ेगा वो उससे ज़्यादा इंप्रेस होंगे या फिर वो इस बात से ज़्यादा इं आईश्मान लाएंगे इंशुरंस लाएंगे तो ऐसा नहीं है कि एक गोवर्मेंट एक ही पर स्टिक रहेगी अभी अगर आम आदमी पार्टी आगे अब जैसे महुला क्लीनिक्स हुए दिल्ली में गोवर्मेंट्स अपनी अपनी स्कीम्स टाइम टो टाइम ला रही है और उ हो सकता है कि आईश्मान इन्होंने पांस लाग तक फ्री किया क्या पता गोवर्मेंट इस से जादा एकसीड कर जाए माउट इस से जादा कुछ ऐसी पॉलिसी लेकर है जो पबली के वैल फेल के लिए मतब इस ऐसा होगा कि बाकी स्टेट्स के लिए भी रोल मॉडल बन जा कि देखो यह गो मैंने आसा किया क्या मानते हेल्थ केर फसिलिटीज की जहां तक बात की जाए अब एक आम आदमी भी प्राइविट हस्पताल में जाकर अपना इलाज करवा सकता है बगार अपनी जेब से पैसे खर्चे हुए क्या वो उसमें खुश रहेगा या आपको चैनल और जम्मू के हर एक चैनल में इस स्कीम की जितनी दजीयां उडाई गई क्या राजोरी से आया हुए क्या पोंच से आया हुए आपके बख्शी नगर हास्पिटल के बाहर तरफते लोग नहीं देके वो कार दिखाते थे वो कहते थे सुपर स्पेशलिटी हास्पिट वाले बाहर दोड़ाते थे और आपकी जानकारी के लिए आपने ही जैसे बोला है कितने तक का पांच लाक रुपे तक का इलाज एक परिवार का एक साल में आयूशमान स्कीम के ताइट फ्री है यही है ना अन्दा कांट्रेरी दिल्ली में आपका बगैर कार बनाए एक करो और रुपे का क्यों नहीं है वो भी प्री है और एक का नहीं है पूरे परवार का नहीं है गरीब का नहीं है अमीर का सबी का प्री है इसमें और आईशमान स्कीम पे आप खुद डिफरेंशियेट कर लीजिए तब ही दिल्ली में आईशमान स्कीम नहीं लाग हुआ है दिल से चोटी दुआई यह वही हाल है हमारे एजूकेशन सिस्टम का बिल्कुल फुरी है कहने को तो आप कह सकते हो जए एंड के में भी आजूकेशन फुरी है मेरे को एक संस्ता दिखा दीजीए जहां फुरी है एडमिशन के नाम पे अलग लूट है एन्वल चार्जिस के नाम ब्लूत है उनिफार्म के नाम पे अलग Лू cotton ए, मिड्डे मील की हालत आप मेरे से बेहतर कोई बारा आपका चैणल दिखा चुका है ये फर्क बढ़ता है औरस बड़ा फर्क जी है ने, एक नियत का होता है आप आदमी पार्टी की नियत साफ आ है, और साथ में, जिस व intellect पास ना तो सरकार के पास पैसे की कमी रहती है और सारे प्रजेक्ट अपने आप कम्पलीट होने शुरू हो जाते हैं अगर अच्छी नियत और साफ नियत हो तो बहुत-बहुत शुक्रिया तो आपने साफ तोर पुर्पर सुना कि आम आदमी पार्टी का ये कहना है कि जो तर झाल झाल